ग्रीन कार्पेट पर उत्री कैटरीनाने की बोल्डनेस की हदे पार, शिमर ड्रेस में धाया कहे अपने 20 सालों के इतिहास में पहली बाद मुंबई में हुए आई आइफ अवार्ड्स 2019 में बलिवुड स्टार्स ने अपनी बेस्ट लोक से जल्वे बिखेरे बुदबार रात आईफा आवार्ड्स नाइट के नैशनल स्पोर्ट्स क्लब अफ इंडिया में आयोजित की हुआ साल के बड़े आवार्ड्स में से एक के ग्रीन कार्पेट पर सलमान खान, सारा अली खान, रादिका आपते समेत कई स्टार्स नजर आए लेकिन कैटरीना कैप ने अपने स्टाइलिश और बोल्ड लुक से सब के होश उड़ा दिये इस अवार्ड्स शो के ग्रीन कार्पेट पर करीना ओफ वाइट शिमर गाउन में बेहद हसीन लगी है ग्रीन कार्पेट पर आते ही कैट के कातिलाना अंदाज ने महफिल लूट ली शिमरी गाउन के साथ उनके खुले स्ट्रेट बाल, यूट मेकप और क्यूट स्माइल कैट के लुक के कमपलीट कर रहे है एक ट्रेस की ये तस्वीरे सोशल मीडिया पर तेजी से वायल हो रही है जिन्हें फैंस काफी पसंद कर रहे है बता दें कि इंडिस्ट्री की बार्बी गरल यानी कैटरीना कैप की गिंती बाय अलिवर्ड की बोर्ड एक ट्रेस एसमें होती है वह अपने हर लोग को लेकर चर्चा में रहती है लोग उनकी खूबसूरती के साथ साथ उनकी स्माइल के भी दीवाने है कैट की अदाओं का तो कोई जवाब ही नहीं है वरक फ्रंट की बात करें तो कैटरीना को आकरी बार सलमान खान के साथ फिल्म भारत में देखा गया था फिल्म में कैटरीना को भी काफी पसंद किया गया था अब कमिंग प्रोडेक्ट की बात करें तो कैटरीना रोहित शेटी की फिल्म सूर्य वन्शी में अक्षे कुमार के अपोजिटन हजराएंगी यह फिल्म अगले साल मार्च में रिलीज होगी